Hello guys, welcome back in my YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि XAMPP Server और CodeIgniter को कैसे download करेंगे अपने Windows में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो CodeIgniter को download करने से पहले आपको XAMPP Server की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पे हम पहले XAMPP Server को download करेंगे। तो XAMPP Server हम Windows के लिए download कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम download पे क्लिक कर देंगे विंडो के लिए। और यहाँ पे हम इसको जहाँ पे भी लोकेशन आप रखना चाहते हैं इसके download फोल्डर को, तो यहाँ से आप रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक सॉफ्टवेयर नेम का एक फोल्डर बनाया हुआ है अपने डी ड्राइव के अंदर, इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। आप जहाँ पे भी रखना चाहें रख सकते हैं। download पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ से download होना स्टार्ट हो जाएगा। आप चाहें तो डायरेक्ट भी download कर सकते हैं। तो यहाँ से हम पहले download कर लेते हैं XAMPP Server को। तो यहाँ से आप आपको सारे स्टेप हम स्टेप बाय स्टेप करके बताएंगे कि XAMPP Server को कैसे download करना है और उसके बाद से CodeIgniter को कैसे download करना है। ओके, तो यहाँ से हम पहले XAMPP Server को मेरा download हो चुका है। अब इसको हम यहाँ से इंस्टॉल करेंगे। तो पहले ओपन कर लेंगे। ये रहा हमारा XAMPP Server, इस पर डबल क्लिक करेंगे और इसको हम इंस्टॉल करेंगे। अब तो CodeIgniter को download करने से पहले हमें XAMPP Server की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए हम यहाँ पे कर रहे हैं एस पे यहाँ पे क्लिक कर देंगे। एस का परमिशन देना होता है, जो कि यहाँ पे आपको शो हो सकता है ब्लैंक शो हो, तो आपको एस पे क्लिक करके उसको परमिशन दे देना है। ओके पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद इसके अंदर सारे जो कंपोनेंट्स है इसको आप एज it is रहने दीजिए। यहाँ पे हम नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। और इसके बाद ये सबसे यहाँ पे इंपॉर्टेंट पार्ट है, जो कि आप यहाँ पे लोकेशन कहाँ पे देना चाहते हैं। तो बेटर यही रहेगा कि आप सी ड्राइव के अंदर ना रखें, आप डी ड्राइव के अंदर, ई ड्राइव या फिर जो भी अलग ड्राइव है बना के रखे हुए हैं उसके अंदर रख लीजिए फाइल को। तो यहाँ पे न्यू पे जाएंगे और यहाँ पे न्यू फोल्डर एक क्रिएट कर लेते हैं अपने डी ड्राइव के अंदर, जिसका नेम है XAMPP, जिससे कि यहाँ पे सी ड्राइव के अंदर अगर आप रखते हैं तो काफ़ी लोड पड़ जाता है, जिससे कि आपका सी ड्राइव फुल हो जाता है जल्दी से और लैपटॉप स्लो हो जाता है। तो बेटर यही रहेगा कि आप यहाँ पे न्यू ड्राइव क्रिएट कर लीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे हम इसको पेस्ट कर देंगे इसका पाथ। तो आप देख सकते हैं डी ड्राइव के अंदर XAMPP का मैंने पाथ सेट कर दिया। फिर यहाँ पे नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे, लैंग्वेज इंग्लिश रहने देंगे और यहाँ पर नेक्स्ट नेक्स्ट कर देंगे। यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन ओपन हो जाता है XAMPP Server का। आप इसको रीड करना चाहते हैं रीड कर सकते हैं, अदरवाइज रहने देंगे। यहाँ पे नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं XAMPP Server का जो इंस्टॉलेशन पार्ट है यहाँ पे कंप्लीट होना स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पे अनपैकिंग हो रहा है। जितना भी यहाँ पे वर्किंग आप देख सकते हैं बैकग्राउंड में यहाँ पे सारी चीज़ें शो हो रही है। तो XAMPP में मेनली इतनी सारी चीज़ें होती है। तो ये सब कुछ आप यहाँ से देख सकते हैं। सारा जो कंपोनेंट है यहाँ से हम इंस्टॉल कर रहे हैं। अगर आप कुछ कंपोनेंट मिसिंग करना चाहते हैं तो उसको आप अनटिक करेंगे, जो कि वहाँ पे मैंने बताया था। फिलहाल आप पूरा ही कर लीजिए इंस्टॉल, सही रहेगा। यहाँ पे अलाउ परमिशन कर देंगे, अलाउ एक्सेस। यहाँ पे अलाउ एक्सेस पे हम क्लिक कर देते हैं। और विंडो डिफेंडर फायरवॉल जो कि आपको अगर ऑन है तो यहाँ पे आपका ऑप्शन आता है, अगर फायरवॉल ऑन नहीं है तो यहाँ पे ऑप्शन नहीं आएगा। तो अगर ऑप्शन आता है तो आपको अलाउ कर देना है इसको और यहाँ पर वेट कर लेना है। इसको approximate ten to twenty minute भी लग सकता है यहाँ पे इंस्टॉलेशन होने में, तो आपको वेट करना है।
तो यहाँ से हमारा इंस्टॉलेशन जो कि कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे आपको फिनिश पर जस्ट क्लिक कर देना है। फिनिश पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपका जो XAMPP XAMPP control panel है यहाँ से ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद आप इसको जो अपाचे है अपाचे को ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे स्टार्ट कर देंगे माई को भी, बाकी जो भी है फाइल जिला जिसका भी आप जिसकी भी आपको ज़रूरत पड़ेगी आप यहाँ से बारी बारी इसको स्टार्ट कर सकते हैं। टोम कैट को भी स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अभी कुछ देख सकते हैं रेड कलर का एरर आ रहा है, तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, अभी हमें टोम कैट की ज़रूरत नहीं है। फिलहाल यहाँ से हम रिफ्रेश कर देंगे और यहाँ से अब हम जाएंगे CodeIgniter को download करना है हमें और उसको इंस्टॉल करना है। तो CodeIgniter यहाँ पे टाइप करेंगे और यहाँ पे इसका ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो CodeIgniter यहाँ पे मेनली PHP का एक फ्रेमवर्क होता है जो कि हम आपको नेक्स्ट वीडियो में और सारे इसका बेसिक स्टेप बताएंगे। तो यहाँ पे CodeIgniter 4 एंड CodeIgniter 3 है, जो कि स्टेबल अभी CodeIgniter 3 है। तो यहाँ से हम CodeIgniter 3 को download करेंगे। यहाँ से हम download कर लेते हैं फिर से, जो कि दो तीन एम बी का है, ज़्यादा एम बी का नहीं है। यहाँ से हमारा जिप फाइल download होके आएगा। इस पर हम राइट क्लिक करेंगे और इसको एक्सट्रैक्ट कर लेंगे, एक्सट्रैक्ट फाइल पे क्लिक करके। ओके, तो यहाँ से हमारा एक्सट्रैक्ट हो गया, इसको ओपन कर लेंगे और यहाँ पे इसके अंदर कुछ फाइल्स होंगी, सारी फाइल। ठीक है, तो इसको हम कंट्रोल ए कंट्रोल सी यानी सारी को हमें सेलेक्ट करके कॉपी कर लेना है और आपको इसको पेस्ट करना है जहाँ पे आपने XAMPP server को download इंस्टॉल किया है उसके पाथ के अंदर। तो आपको सबसे पहले हमने डी ड्राइव के अंदर रखा हुआ था, इसलिए मैंने आपको बताया कि आप डी ड्राइव के अंदर या फिर ई ड्राइव के अंदर रखिए, सी ड्राइव के अंदर मत रखिए, क्योंकि आपको जो भी प्रोसेसिंग करेंगे तो वहाँ पे फुल हो जाएगा। तो फिलहाल हम यहाँ पे XAMPP server के अंदर जाएंगे, यहाँ पे एच टी डॉक है इसके अंदर जाएंगे और इसी के अंदर हमें एक न्यू फोल्डर हम क्रिएट कर लेते हैं जिसका नेम हम रख देते हैं CodeIgniter 3। कोई भी नेम आप यहाँ से रख सकते हैं। ठीक है, तो यह ये मेनली CodeIgniter जो होता है एम वी सी पैटर्न पे वर्क करता है। तो कैसे इसमें वर्किंग होती है वो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। इसमें बस मैंने आपको बताया है कि कैसे CodeIgniter को download इंस्टॉल करना है और CodeIgniter से पहले हमें XAMPP server की ज़रूरत पड़ती है, तो इसी वजह से मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप करके बता दिया, जिससे कि आपको कोई भी कन्फ्यूजन ना हो। ओके, तो यहाँ से जो भी हमने इंस्टॉल किया था वो यहाँ पर पेस्ट कर देना है। ओके, तो ये हमारा CodeIgniter सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। और इसके बाद इसमें आप देख सकते हैं सबसे पहले एप्लीकेशन है। एप्लीकेशन के अंदर cache, config, controller and helper, hooks, ये सारी चीज़ें क्या है वो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में सारी चीज़ें एक एक चीज़ स्टेप बाय स्टेप जो कि डिस्कस करके आपको बताएंगे। तो यहाँ ये मेनली जो होता है एम वी सी पैटर्न पे काम करता है, जो कि मैंने आपको बताया। एम वी सी यानी कि होता है इसमें मॉडल व्यू कंट्रोलर। और यहाँ पे जैसे इंडेक्स पे इसको ओपन करेंगे, यानी कि जो भी यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन का पार्ट है CodeIgniter का, जो कि आप इसको यहाँ से रीड कर सकते हैं डॉक्यूमेंटेशन को, कि CodeIgniter वैसे ज़्यादा टफ नहीं होता है, बहुत ईजी होता है। और यहाँ पे PHP का ही एक फ्रेमवर्क है जो कि इसको यूज़ कर सकते हैं।
तो इस तरह से आप सारी स्टेप आप यहाँ से देख लेंगे और यहाँ पे सक्सेसफुली इंस्टॉल कर लेंगे। तो आपको हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे कि इसमें CodeIgniter को कैसे यूज़ करना है और यहाँ पे PHP जो कि मैंने यहाँ पे जो XAMPP server download install किया उसके अंदर कैसे इसमें वर्क करना है वो सब हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे। तो यहाँ पे हमारा इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। अगर कोई आपको डाउट होता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं। Thank you.